NSE यानी National Stock Exchange, यह एक बाजार के रूप में कार्य करता है जहां लोग अपने स्टॉक को खरीद और बेच सकते हैं, जबकि एक स्टॉक ब्रोकर अपना ऑर्डर खरीदने और बेचने में मदद करता है। पृष्ठभूमि में स्टॉक एक्सचेंज एक सुनिश्चित करता है कि प्रत्येक खरीदार एक उपयुक्त विक्रेता से मिले। NSE की स्थापना उन्नीस सौ बिरानवे में देश के पहले इलेक्ट्रॉनिक स्टॉक एक्सचेंज के रूप में हुई थी। इक्विटी ट्रेडिंग के मामले में भारत में सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज होने के नाते NSE पूरी तरह से स्वचालित स्क्रीन आधारित इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग सिस्टम प्रदान करने वाला पहला एक्सचेंज था। NSE ने सन 2000 में इंटरनेट के माध्यम से व्यापार को शुरू किया, जिसका अर्थ था कि कोई भी व्यक्ति स्टॉक मार्केट में व्यापार और निवेश कर सकता है, यानी उनके पास इंटरनेट कनेक्शन है, चाहे उनका स्थान कुछ भी हो। NSE का व्यापक संचालन है और इसमें एक्सचेंज लिस्टिंग, ट्रेडिंग सेवाएं, क्लियरिंग और सेटलमेंट सेवाएं, मार्केट डेटा फीड्स, इंडेक्स आदि शामिल है। NSE स्टॉक एक्सचेंज में 1920 कंपनियां लिस्टेड है, जिसमें सत्रह सौ तिरानवे कंपनियों सक्रिय रूप से कारोबार कर रही है, जिसमें विदेशी कंपनियों की भारतीय और भारतीय दोनों सहायक कंपनियां शामिल हैं, जिन्हें तेरह अलग-अलग क्षेत्रों में विभाजित किया गया है। भारतीय शेयर बाजार में NSE की भूमिका क्या है, इसका डिस्कस करते हैं। भारतीय शेयर बाजार अठारह सौ पचहत्तर में बीएसई यानी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के साथ काम कर रहा था, लेकिन कुछ चीज़ों की कमी थी जिन्हें संबोधित करने की आवश्यकता थी और इसीलिए निम्नलिखित उद्देश्यों को साथ NSE का गठन किया गया। इक्विटी ऋण और अन्य उपकरणों के लिए एक राष्ट्रव्यापी इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म प्रदान करें। संचार नेटवर्क के माध्यम से पूरे देश में निवेशकों के समान पहुंच प्रदान करना। इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के माध्यम से निवेशकों को निष्पक्ष और कुशल सुरक्षा बाजार के साथ प्रदर्शित प्रदान करना। आप सोच रहे होंगे कि NSE यानी National Stock Exchange और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज दोनों एक ही है, लेकिन वे काफ़ी अलग है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आपको NSE यानी National Stock Exchange के बारे में कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।